हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, I hope so कि आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो फाइनली आप क्लास टेंथ में आ चुके हैं और कॉन्ग्रेचुलेशंस आप सब लोगों को। एंड I know कि सिलेबस के बारे में थोड़ा बहुत छानबीन आपने करना शुरू कर दिया होगा, बट एक चीज़ मुझे पता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो गए। आप लोगों को ये समझ नहीं आ रहा होगा कि कैसे पढ़ें, कहाँ से पढ़ें, कितने देर तक एवरीडे पढ़ें, ये सब बहुत सारा कंफ्यूजन आपके दिमाग में होगा। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपका ये सारा कंफ्यूजन मैं क्लियर करूँ और आप आराम से बिना कंफ्यूजन का शांत दिमाग से पढ़ाई पे फोकस करके आप पढ़ाई कर सको, राइट। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में उठ रहा होगा फिलहाल वो ये उठ रहा होगा कि भैया कौन से बुक से हम लोग पढ़ाई करें, राइट। हम लोग जैन में अभी फिलहाल जनवरी चल रहा है और पढ़ाई शुरू कर चुके हैं, बट हमें समझ नहीं आ रहा है क्योंकि अलग अलग लोग अलग अलग चीज बोल रहे हैं, तो कौन से बुक से हम लोग पढ़ाई करें। इसके लिए सिंपल आंसर मैं हमेशा देता आया हूं, वो ये है कि जो बुक आपके स्कूल ने आपको प्रोवाइड किया है वो बुक सबसे पहले आपको करना है कंप्लीट, ठीक है। उसके अलावा कोई भी कुछ भी अगर सजेस्ट कर रहा है आपको उस पर ध्यान नहीं देना। सबसे पहले अपने स्कूल के दिए हुए बुक को अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। एक बार वो बुक कंप्लीट हो गया उसके बाद क्या करना होगा आपको वो मैं खुद आने वाले टाइम में आपको बताऊंगा कि जब बुक आप कंप्लीट कर चुके हो तब आपको क्या करना होगा। तो जो क्वेश्चन था आपके दिमाग में कि कौन से बुक से पढ़ें, सिंपल आंसर है जो बुक आपके स्कूल वाले ने आपको प्रोवाइड किया है वो बुक मोर देन इनफ होगा और सफिशियंट होगा, क्वेश्चन उसी बुक से आएगा। दूसरा क्वेश्चन जो आपके दिमाग में उठ रहा होगा वो ये उठ रहा होगा कि भैया कहां से हम लोग पढ़ाई करें, ऑनलाइन पढ़ें, ऑफलाइन पढ़ें, कहां से पढ़ें, कौन सा कोर्स ले लें, कौन सा कोचिंग ज्वाइन करें, राइट। तो सिंपल सा इसका आंसर ये है कि कोई भी एक बेस्ट नहीं है, कि ऐसा नहीं मैं बोल सकता हूं कि ऑनलाइन आपके लिए बेस्ट होगा या ऑफलाइन आपके लिए बेस्ट होगा। डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के स्टूडेंट हो। यानी आप ट्राई करके देखो कि क्या आप फोन को लेकर एक घंटे बैठकर आराम से क्लास कर पा रहे हो। अगर आप क्लास नहीं कर पा रहे हो, पता चल रहा है आप फोन लेकर बैठे हो क्लास करने के लिए और पांच मिनट बाद फिर फोन में कुछ और ही करने लग रहे हो, तो फिर आप ऑनलाइन ना पढ़ के ऑफलाइन पढ़े तो बेहतर होगा। बट अगर आप ऑनलाइन पढ़ सकते हो अच्छे से, then क्या है कि बहुत सारा टाइम आपका कंज्यूम जो होगा ना ट्रैवलिंग में वो बच जाएगा। यानी मान लेते हैं आप फिजिक्स के लिए कोई क्लास करने जा रहे हो, आप लाइफ साइंस के लिए अलग क्लास करने के लिए जा रहे हो, तो जो ट्रैवलिंग टाइम है वो आपका कम हो जाएगा। और थकान जो होता है ना, जब आप स्टार्ट करोगे ये बहुत सारा कोचिंग्स वगैरह जाना, तब आपको पता चलेगा कि आने जाने में बहुत टाइम और बहुत ज़्यादा एनर्जी लॉस हो जाता है। तो ऑनलाइन में ये बेनिफिट होता है कि आप घर बैठे बैठे आराम से पढ़ सकते हो, जितने बार चाहे उतने बार आप रिपीट करके पढ़ सकते हो, राइट। तो आप पहले अपने से देख लो कि मैं फ़ोन से पढ़ पाऊंगा या नहीं। अगर फ़ोन से नहीं पढ़ पाओगे आप तो मैं बोलूंगा आप ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करें, वहां जाकर पढ़ें। और अगर आप फ़ोन से पढ़ पाते हैं तो मैं आपको बोलूंगा कि आप ऑनलाइन पढ़ें। और जो बच्चे चाहते हैं कि ConceptEra से प्रिपेयर करें madhyamik 2024 के लिए और चाहते हैं कि मैं आपको पर्सनली पढ़ाऊं पूरा का पूरा सिलेबस, तो आप लोगों के लिए कोर्स यानी न्यू बैच madhyamik 2024 के लिए ConceptEra पे कोर्स आने वाला है। इसका वीडियो 17 तारीख को रिलीज हो जाएगा, यानी सेवनटीन्थ को मैं कोर्स के बारे में पूरा डिटेल आपको बताऊंगा कि कोर्स में क्या-क्या चीज प्रोवाइड किया जा रहा है, कोर्स का फी क्या है, कोर्स में आपका सिलेबस कब तक कंप्लीट करवा दिया जाएगा, सब कुछ आपको बताऊंगा। तो 17 तारीख को वीडियो आ जाएगा इसी चैनल पे, तब तक के लिए आप वेट करें उस वीडियो का आने का। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके दिमाग में उठ रहा होगा वो ये उठ रहा होगा कि भैया हर दिन हम लोग कितने घंटे पढ़ें जिससे कि हम लोग अच्छा मार्क्स स्कोर कर पाए माध्यमिक में।
सिंपल सा क्वेश्चन ये आपके दिमाग में भी उठ रहा होगा कि कितने घंटे पढ़ना चाहिए हमें एवरीडे। और ये मैं जो कितने घंटे पढ़ना चाहिए बोल रहा हूँ, ये मैं आपका स्कूल या फिर कोचिंग या ऑनलाइन क्लास कर रहे हो तो उसके अलावा जो सेल्फ स्टडी होता है मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ कि कितने घंटे आपको सेल्फ स्टडी करना चाहिए। तो सेल्फ स्टडी आपको दो घंटे, बस दो घंटे आपको सेल्फ स्टडी करना है एवरी डे, लेकिन ध्यान रहे कि वो दो घंटे एवरी डे हो रहा हो, ठीक है। अगर अभी से आप जैन से दो घंटा एवरी डे पढ़ाई करोगे ना तो फिर आप देखना कि कितना जल्दी सिलेबस आप कंप्लीट करते हो, कितना ज़्यादा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में क्लियर होगा। और मतलब आपका जब एग्जाम टाइम आएगा उस वक्त आपको लगेगा कि मतलब कुछ पढ़ना ही नहीं है, जस्ट आप कॉपी खोल रहे हो, धड़ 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 सारा कुछ ऐसा ही रिवाइज हो जा रहा है आपका। तो अगर आप चाहते हो कि आराम से पढ़ाई करें, रिलैक्स होकर, ज़्यादा परेशान भी ना हो, तो एवरी डे दो घंटा सेल्फ स्टडी में आपको अभी से देना है, ठीक है। इतना अगर आप एवरी डे दे पा रहे हो सेल्फ स्टडी में तो मोर देन इनफ है ये। आप देखना धीरे धीरे आपको समझ आएगा कि हाँ सिलेबस बहुत ही आराम से और बहुत ही ईजी तरीके से मैं कंप्लीट कर पा रहा हूँ सिर्फ दो घंटे का सेल्फ स्टडी करके। लेकिन ध्यान रहे कि वो दो घंटा एवरी डे आपको देना है स्कूल कोचिंग के अलावा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आ रहा होगा, और अगर नहीं भी आ रहा है ये क्वेश्चन आपके दिमाग में तो मैं आपको बताता हूं, वो ये है कि किस सब्जेक्ट को कितना टाइम दें हम, ये बताइए भैया, क्योंकि ये बहुत ही क्रूशियल होता है। हमें टाइम मैनेजमेंट भी सीखना होगा, राइट। तब तो पता चला कि हम लोग इंग्लिश को पढ़ रहे हैं दिन भर रात भर और बाद में इंग्लिश कंप्लीट हो गया, बाकी कुछ हो नहीं पा रहा है। तो ये जानना जरूरी है कि हमें कितना टाइम किस सब्जेक्ट को देना होगा। तो देखिए थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो आपका कंप्लीट पढ़ाई है ना, वो आप मैथ को रखो, ठीक है। यानी मैथ पे आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना है, सिंपल मैं ये कहना चाह रहा हूँ। होता क्या है कि मैथ में होता है कॉन्सेप्ट, यहाँ पे याद करने वाला चीज नहीं है, यहाँ पे आपको समझना है, समझ कर ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अब क्योंकि समझ के आपको ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है तो इसमें आपका ज्यादा टाइम लगेगा, क्लियर है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली मैथ को थर्टी फोर्टी परसेंट टाइम देना है। इसके अलावा जो है वो आपको फिजिकल साइंस पढ़ना है, देन लाइफ साइंस, और उसके बाद हिस्ट्री ज्योग्राफी, ठीक है। एंड लास्ट का जो आपका लैंग्वेजेस सब्जेक्ट है, जैसे इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, ये नॉर्मली आपके स्कूल में जो पढ़ाया जा रहा है उसको, जो भी आपको एवरीडे पढ़ाया जाए उसको अच्छे से पढ़ें और घर पे आके उसको प्रैक्टिस करें। मोर देन इनफ होना चाहिए लैंग्वेजेस सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो मैथ में आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, हो सके तो एवरीडे जो आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो उसमें स्लॉट थोड़ा सा भी होना चाहिए मैथ का, लेकिन आपको एवरीडे मैथ उसमें रखना है। यानी पंद्रह मिनट के लिए भी अगर आप मैथ रख पाओ तो पंद्रह मिनट भी आपको एक सम भी बनाना है, लेकिन बनाना है, एक हैबिट बनाना है कि हाँ एवरीडे मुझे मैथ का क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। Now last चीज में जो मैं आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूंगा, बताना चाहूंगा, और इसके अगर आपने इसको अच्छे से फॉलो नहीं किया या नहीं समझा या इस पे ध्यान नहीं दिया, देन ट्रस्ट मी पूरा साल आपका बर्बाद हो जाएगा। आप जितना अच्छे से समझना है समझ लो, जितना अच्छे से पढ़ाई करना है कर लो।
क्या चीज़ है ये? ये है नोट्स को बनाना, ठीक है। लास्ट में मैं बोलता हूँ तो उसका उतना बेनिफिट नहीं हो पाता है, मतलब जब सेशन खत्म हो जाता है, जैसे अभी जो एग्जाम देने वाले हैं फरवरी में, मैं उनको बोलता हूँ कि नोट्स बनाए हो आप, तो नहीं भैया नोट्स तो नहीं बनाए हम। तो अभी से जब आप जैन से पढ़ाई अपना शुरू कर रहे हो, जहां भी पढ़ो, ऑनलाइन पढ़ो, ऑफलाइन पढ़ो, स्कूल में पढ़ो, कहीं पे भी कुछ भी पढ़ाया जा रहा है, वहां पे जो भी आपको ऐसा लगे कि हाँ ये चीज मैंने सीखा है या ये चीज कुछ है, तो आप उसको तुरंत लिखो। यानी जो भी पढ़ रहे हो उसको आपको लिखना है, ठीक है। सबसे पहले एक ऐसी नॉर्मल सा कॉपी में लिखते जाओ, उसके बाद जब घर आओ, घर आकर उसको एक फेयर कॉपी में लिखो। हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग अलग कॉपी में लिखना है आपको, ठीक है। तो कहने का मतलब सिंपल ये है कि नोट्स आपको जरूर बनाते जाना है स्टार्टिंग से ही। होगा क्या कि देखो, इनिशियली पढ़ाई करोगे, <laughs> कुछ समझाऊंगा मैं, आप समझ जाओगे, आपको लगेगा हो गया, बट ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि अभी आप इतना सा पढ़े हो। जब आप इतना सारा पढ़ोगे ना, उसके बाद आपको क्या लगेगा कि जा इधर वाला तो हम भूल चुके हैं, तो उस वक्त जब इधर वाले का नोट्स रहेगा उसको वापस खोलोगे तो वो वाला वापस से याद आ जाएगा। लेकिन नोट्स अगर बना ही हुआ नहीं रहेगा तो जो आप पढ़ते जा रहे हो वो समझो एक तरीके का आप अपना टाइम वेस्ट करते जा रहे हो। अभी समझ चुके हो बट बाद में फिर वापस से प्रॉब्लम हो जाएगा। तो कुल मिला के बात यह है कि नोट्स आपको जरूर बनाना है किसी भी हाल में। तो ये था वो सारा क्वेश्चंस जो मेरे हिसाब से आपके दिमाग में उठ रहा होगा। हो सकता है कि मैंने सारा क्वेश्चंस जो आपके दिमाग में उठ रहा हो उसको क्लियर नहीं किया हूं, तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर लिखिए, मैं कोशिश करूंगा आपको पर्सनली वहां पे रिप्लाई कर पाऊं और आपका जो क्वेश्चन हो उसका जवाब दे पाऊं, राइट। और इसके अलावा हाँ, मुझे पता है बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होगा, समझ नहीं आएगा ये क्या हो रहा है भाई। तो देखो सिंपल सा बात यह है कि थोड़ा सा पेशेंस रखना है, थोड़ा सा सब्र रखना है, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको समझ में नहीं आएगा, बट ट्रस्ट मी, धीरे धीरे जैसे जैसे एक चैप्टर, दो चैप्टर, तीन चैप्टर कंप्लीट होगा, वैसे वैसे आप समझ जाओगे, पूरा पैटर्न को समझ जाओगे और फिर आराम से सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा और आप आराम से पढ़ पाओगे। तो अभी उतना नहीं छटपटाना है कि मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, नहीं, शांत होकर आराम से जो भी पढ़ाया जाए वो चीज़ आप पढ़िए। धीरे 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 एक दो चैप्टर जब कंप्लीट होगा आपको सिलेबस के बारे में, सिलेबस का पैटर्न और बेसिकली आपको ओवरव्यू सब कुछ मिल जाएगा ना, उसके बाद आप देखना आराम से आपका पढ़ाई होगा। तो अभी इत्मीनान से बस जो भी पढ़ाया जाए चुपचाप आराम से खाली उसको पढ़ना है। एक दो चैप्टर कंप्लीट होगा, सारा जो भी कंफ्यूजन आपके दिमाग में है वो चीज़ क्लियर हो जाएगा। और हाँ, टेंशन नहीं लेना है, आप लोगों के साथ मैं पर्सनली और पूरा ConceptEra टीम पूरे साल आपके साथ रहेगा, तो टेंशन का कोई बात नहीं है। कोई भी क्वेश्चन हो, कहीं पे भी कुछ प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो, <laughs> आपके साथ ConceptEra है, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, आपको बस बिंदास होकर क्या करना है, पढ़ाई करना है। तो ये था वीडियो जिसमें मैंने कोशिश किया कि आपके दिमाग में जो भी कंफ्यूजन उठ रहा हो madhyamik 2024 के प्रिपरेशन से रिलेटेड वो क्लियर कर पाऊं। इसी के साथ मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि होगा आप लोगों के लिए नया बैच लॉन्च वाला वीडियो। 17 जनवरी को वो वीडियो आएगा, आप लोग वेट जरूर करना और वो वीडियो जरूर देखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, thank you.